माननीय मोदी जी के नेतृत्व और मार्गदर्शन में जो भी विकास कार्य हुआ है वो भारतीय जनता पार्टी के कालखंड में ही हुआ है।
उत्तराखंड के मौजूदा वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी को खटीमा से टिकट दिया गया है, जबकि रियासती बीजेपी सदर मदन कौशिक हरिद्वार से इंतखाब लड़ेंगे। इसके अलावा गंगोत्री से सुरेश चौहान, जोबटकाल से सत्यपाल महाराज, देवप्रयाग से विनोद कंधारी को मैदान में उतारा गया है।
उत्तराखंड के यशस्वी मुख्यमंत्री, ऊर्जावान और युवा नेतृत्व देने वाले और उत्तराखंड में लगातार उत्तराखंड के विकास की चिंता करने वाले और विकास करने वाले ऐसे श्री पुष्कर सिंह धामी जी, वह खटीमा से चुनाव लड़ेंगे। केंद्रीय चुनाव समिति ने उनके नाम पे मोहर लगाई है। इसी प्रकार से हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं और वह पहले मंत्री भी थे उत्तराखंड सरकार में, मदन कौशिक जी, वह हरिद्वार से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे।
गोवा असेंबली इंतखाबात में बीजेपी ने 40 में से 34 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का आज ऐलान किया है। ओबीसी के 11 उम्मीदवारों को पार्टी ने अपना उम्मीदवार बनाया है, जबकि तीन जनरल सीटों पर बीजेपी ने एसटी उम्मीदवार खड़े किए हैं। इस मौके पर पार्टी के जनरल सेक्रेटरी अरुण सिंह ने बीजेपी हेडक्वार्टर में उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया। गोवा के वज़ीर आला प्रमोद सावंत संकली हलके से इंतखाब लड़ेंगे।
मंथन के बाद केंद्रीय चुनाव समिति ने उत्तराखंड के लिए, जिसे देवनगरी भी बोलते हैं, देवताओं की धरती भी बोलते हैं।
तृणमूल कांग्रेस और महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी के इत्तेहाद पर देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि एमजीपी के बहुत से लीडर इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते, जबकि कई लीडर बीजेपी के साथ आ गए हैं। और कांग्रेस पार्टी ने आज उत्तर प्रदेश के इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की दूसरी फहरिस्त जारी की। फहरिस्त में इकतालीस उम्मीदवारों में से सोलह खवातीन हैं। इससे कबल कांग्रेस पार्टी ने यूपी के लिए 125 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है, जिनमें 50 खवातीन हैं। ताज़ा तरीन फहरिस्त में हाजी अखलाक कैराना से, थाना भवन से सत्यश्याम सैनी, शामली से मोहम्मद अयूब जंग, मुजफ्फरनगर से सुबोध शर्मा और सिवालखा से जगदीश शर्मा, मेरठ से रंजन शर्मा, स्याना सीट से पूनम पंडित, आगरा कैंट से सिकंदर वाल्मीकि और अकबरपुर से प्रियंका जायसवाल को इंतखाबी मैदान में उतारा गया है।
और रायबरेली से सदर असेंबली सीट से एमएलए अदिति सिंह ने आज कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया। हालाँकि इससे कबल वो बीजेपी में शामिल हो चुकी हैं। इसके बाद भी उनके कांग्रेस से इस्तीफा न देने को लेकर तरह तरह के कयास आराइयां जारी थी। अदिति सिंह ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार करते हुए इस पर हतमी मोहर लगा दी। अदिति सिंह ने अपने इस्तीफे से मुतालिक कांग्रेस सदर सोनिया गांधी को खत रवाना किया है, जिसमें उन्होंने पार्टी की बुनियादी रुकनियत से इस्तीफा देने की बात कही है। अदिति सिंह ने कांग्रेस सदर से उनका इस्तीफा मंजूर करने की दरख्वास्त की है। गांधी खानदान के मरकज रायबरेली से ताल्लुक़ रखने वाली अदिति ने 24 नवंबर 2021 को बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की थी। बीजेपी के रियासती सदर स्वतंत्र देव सिंह की मौजूदगी में उन्होंने पार्टी की रुकनियत हासिल की थी। उन्होंने बीजेपी के रियासती दफ्तर में मुनक़िदा एक प्रोग्राम में बीजेपी की रुकनियत ली थी। और समाजवादी पार्टी की जानिब से आज अपने इंतखाबी मंशूर के बारे में जानकारी दी गई। पार्टी सदर अखिलेश यादव ने कहा कि उनकी हुकूमत बनी तो यूपी में यश भारती सम्मान दोबारा शुरू किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि ये एजाज़ात शहरी सतह पर दिए जाएंगे। और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रोग्राम आज़ादी के अमृत महोत्सव से गोल्डन इंडिया की कौमी लॉन्च तकरीब का इफ्तिताह किया। पीएम मोदी ने ब्रह्मा कुमारियों के जरिए आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए वक्फ साल पर जारी पहलों की नकाब कुशाई की और कहा कि ब्रह्मा कुमारी इदारे के जरिए प्रोग्राम आज़ादी के अमृत महोत्सव से गोल्डन इंडिया की तरफ प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में गोल्डन इंडिया का एहसास भी है, एक साधना भी है, इसमें मुल्क के लिए तहरीक भी है, ब्रह्मा कुमारियों की कोशिशें भी इसमें शामिल हैं।
इस पवित्र स्थान से ब्रह्मा कुमारी संस्था के द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव से स्वर्णिम भारत की ओर एक बहुत बड़े अभियान का प्रारंभ हो रहा है। इस कार्यक्रम में स्वर्णिम भारत के लिए भावना भी है, साधना भी है। इसमें देश के लिए प्रेरणा भी है और ब्रह्मा कुमारियों के प्रयास भी हैं।
पीएम मोदी ने कहा कि कौम की तरक्की हमारी तरक्की है, हमसे ही कौम का वजूद है और कौम से ही हमारा वजूद है।
हमारे और राष्ट्र के सपने अलग-अलग नहीं हैं। हमारी निजी और राष्ट्रीय सफलताएं अलग-अलग नहीं हैं।
राष्ट्र की प्रगति में ही हमारी प्रगति है। हमसे ही राष्ट्र का अस्तित्व है और राष्ट्र से ही हमारा अस्तित्व है। ये भाव, ये बोध नए भारत के निर्माण में हम भारतवासियों की सबसे बड़ी ताकत बन रहा है।
पीएम मोदी ने कहा कि आज हम ऐसा निज़ाम बना रहे हैं जिसमें इम्तियाज़ व तफरीक का कोई मुकाम नहीं है, जिसकी सोच और नुक्ता नज़र नया है और जिसके फैसले तरक्की पसंद हैं।
आज देश जो कुछ कर रहा है उसमें सबका प्रयास शामिल है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। आज एक और बात, सबका प्रयास, ये सब देश का मूल मंत्र बन रहा है। आज हम एक ऐसी व्यवस्था बना रहे हैं जिसमें भेदभाव की कोई जगह न हो। एक ऐसा समाज बना रहे हैं जो समानता और सामाजिक न्याय की बुनियाद पर मजबूती से खड़ा हो।
वज़ीर आज़म ने कहा कि आने वाले 25 साल सख्त जद्दोजहद और ईसार कुर्बानी के हैं।
जब मानव मात्र के साथ हमारा ममभाव जुड़ जाता है, अपनी व्यक्तिगत उपलब्धियों के लिए इदम न मम यह भाव जागने लगता है, तो समझिए हमारे संकल्पों के जरिए एक नए कालखंड का जन्म होने वाला है, एक नया सवेरा होने वाला है। सेवा और त्याग का यही अनुभव आज अमृत महोत्सव में नए भारत के लिए उमड़ रहा है। इसी त्याग और कर्तव्य भाव से करोड़ों देशवासी आज स्वर्णिम भारत की नींव रख रहे हैं।
और भारत ने बालासोर में उड़ीसा के साहिल से दूर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के एक वेरिएंट का कामयाब तजुर्बा किया है। इस मिसाइल को नई टेक्नोलॉजी से लैस किया गया था।